जय माता दी आप सभी को। कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। आज मैं आपको ये बताऊंगा कि अगर आप होली पर्व वाले दिन किसी भी मंत्र का जाप करते हैं तो आपके मंत्र जाप करने से आपके शरीर पर, आपके मन पर क्या प्रभाव पड़ता है। और अगर आप ये चाहते हैं कि कोई भी मंत्र सबसे जल्दी सिद्ध हो जाए, अक्सर आपने देखा होगा कि जो साधना करी जाती है, जो अनुष्ठान किया जाता है, वो चालीस दिन का होता है, इकतालीस दिन का होता है, या फिर कहीं-कहीं पर लंबे समय तक मंत्र साधना करने का विधान भी बताया जाता है। लेकिन अगर आप होली के दिन या फिर दिवाली के दिन किसी भी मंत्र का जाप करते हैं तो वो मंत्र सौ गुना जल्दी सिद्ध होता है, सौ गुना तेजी से सिद्ध होता है। उदाहरण के तौर पे अगर आप माँ दुर्गा का एक मूल मंत्र है जिसको हम नवार्ण मंत्र के नाम से जानते हैं, अगर आप उस मंत्र को सामान्य दिनों में सिद्ध करोगे तो उस मंत्र को सिद्ध होने में महीने, दो महीने, छः महीने, एक साल का समय भी लग सकता है। और जितनी ऊर्जा आपको इतने दिनों तक मंत्र साधना करने पर प्राप्त होती है, उसी मंत्र का जाप अगर आप होली पर्व पे, दीपावली पर्व पे, या फिर महाशिवरात्रि के पर्व पे, या फिर नवरात्र के समय में जप करते हैं मंत्र का, तो उतनी ही शक्ति आपको एक दिन में प्राप्त हो जाती है, कुछ घंटों में प्राप्त हो जाती है और आपका मंत्र भी तुरंत सिद्ध हो जाता है। होली की जो रात होती है और दिवाली की जो रात होती है वो इतनी सिद्ध होती है, इतनी सिद्ध होती है कि जिसके बारे में कुछ भी कहना सूर्य को दीपक दिखाने के समान है। बड़े से बड़ा मंत्र, छोटे से छोटा मंत्र अगर आप होली की रात में करते हैं तो वो मंत्र तुरंत सिद्ध हो जाता है। फिर चाहे वो मंत्र गुरु से प्राप्त किया गया हो या ना किया गया हो, कैसा भी मंत्र हो, कहीं से भी आपको मिला हो, चाहे आप यूट्यूब से मंत्र लेकर के साधना कर रहे हैं, मैंने भी बहुत सारे मंत्र यूट्यूब पर बता रखे हैं। कैसा भी मंत्र हो, कहीं का भी मंत्र हो, बिना गुरु के लिया गया हो या गुरु से लिया गया हो, अगर आप होली पर और दिवाली पर जपते हैं तो वो मंत्र अपना प्रभाव सौ परसेंट नहीं दो सौ परसेंट दिखाता ही दिखाता है। लेकिन इन सभी चीज़ों में कुछ मंत्र इतने खतरनाक होते हैं, जैसे कि कई लोग मंत्र सिद्ध करने के मारा जल्दबाजी करते हैं और वो गलत शक्तियों के मंत्रों का जाप कर बैठते हैं, क्योंकि होली की रात, दिवाली की रात सिद्ध रात्रि होती है और ऐसे में जब गलत मंत्र का जाप किया जाता है तो वो मंत्र तुरंत अपना प्रभाव दिखा देते हैं और वो नेगेटिव शक्तियाँ, वो तामसी शक्तियाँ आपका अहित कर देती हैं। विशेष करके अगर मैं आपको बताऊँ कि भूतों का, प्रेतों का, जिन्नों का, चुड़ैलों का, अक्सर आपने देखा होगा कि कुछ ऐसी लोग चुड़ैल साधनाएँ दे रहे हैं जिनको करने के बाद में आपको वो बताती हैं, ये सब कुछ नहीं है। अगर आप भूतों की, प्रेतों की, जिन्नों की सिद्धि करते हैं तो उनको अपने साथ में रखने का और अपने साथ में चलाने का एक अलग ही तरीका होता है। अगर आप बिना किसी बिना गुरु के या बिना माहिर तांत्रिक के ये सारी क्रियाएँ करते हैं तो आपको नुकसान पहुँच सकता है। इसलिए प्रेतों की, पिशाचों की ऐसी साधनाएँ करने से बचें। और अगर आप करना चाहते हैं, अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो किसी अच्छे गुरु की देखरेख में करें, किसी अच्छे तांत्रिक की देखरेख में करें, क्योंकि ऐसी साधनाएँ तांत्रिकों के द्वारा ही सिद्ध की जाती हैं, अघोरियों के द्वारा सिद्ध की जाती हैं और सेवड़ों के द्वारा सिद्ध की जाती हैं और जो साधक शमशान में वास करते हैं उनके द्वारा सिद्ध की जाती हैं। शमशान में आपने देखा होगा कि बहुत से लोग साधनाएँ करते हैं और ज़रूरी नहीं है कि शमशान में साधना करने वाले जो भगत होते हैं या फिर जो तांत्रिक होते हैं वो सभी भूत प्रेतों की ही सिद्धि करते हैं। नहीं, उनमें बहुत से साधक ऐसे होते हैं जो भैरव बाबा की भी साधना करते हैं, शमशान में बैठ कर के माता काली की साधना करते हैं और दस महाविद्याओं की साधनाएँ भी शमशान में बैठ कर के की जाती हैं। शमशान को हम ऐसे भी देख सकते हैं कि शमशान में बैठ कर के साधना करने का जो विचार साधकों के मन में होता है वो इस वजह से भी होता है क्योंकि शमशान एक ऐसा स्थान है जहाँ पर व्यक्ति को भौतिक वस्तुएँ और भौतिक विचार परेशान नहीं करते। आप जब भी शमशान में जाओगे तो आपको ऐसा भाव आएगा कि सब कुछ नश्वर है और वहाँ पर आपका मन शांत हो जाता है, आपका मन स्थिर हो जाता है और जो भी साधक होते हैं उनका साधना में मन लगता है। इस वजह से भी लोग शमशान में बैठ कर के साधना करना ज़्यादा प्रेफर करते हैं। वहाँ पर बैठ कर के आपको सिद्धि भी जल्दी प्राप्त होती है और आपका मन भी स्थिर हो जाता है, मन भी शांत हो जाता है। भौतिक जगत की अनाप शनाप चीज़ें आपको परेशान नहीं करती। और अगर ऐसे में होली की रात हो या दिवाली की रात हो तो वो तो महासिद्ध रात्रि बन जाती है। तब तो आपको इतनी जल्दी सफलता मिलती है कि उसके बारे में शब्दों से कुछ कह पाना ही असंभव है। अगर आप माँ काली के दर्शन करना चाहते हैं या भैरव जी की सिद्धि करना चाहते हैं, और अगर आप होली की रात में शमशान में बैठ कर के भैरव जी के मंत्र का जाप करते हैं तो एक दिन में आपको भगवान भैरव के दर्शन हो सकते हैं और माता काली के एक दिन में आपको दर्शन हो सकते हैं। लेकिन अपना मन बड़ा पक्का करके रखना पड़ता है, साधक को बड़ा ही चमत्कार वहाँ पर ऐसा प्रकट होता है शमशान भूमि में जब साधना करी जाती है। तो उसको बारे में कुछ भी कहना मतलब सूर्य को दीपक दिखाने के समान हो जाता है। ऐसी ऐसी वहाँ पर चमत्कारिक शक्तियाँ ऐसा प्रभाव दिखाती हैं, अपना ऐसा माया जाल दिखाती हैं, ऐसा वहाँ पर कौतुक दिखाई पड़ता है कि अच्छे अच्छे साधक उस कौतुक को देख करके विस्मय में पड़ जाते हैं, होश उड़ जाते हैं लोगों के। लोग यहाँ तक कि अपनी चेतना तक खो बैठते हैं, बेहोश तक हो जाते हैं लोग। ऐसी ऐसी दिव्य शक्तियाँ, ऐसी ऐसी चीज़ें, ऐसी ऐसी कौतुक और ऐसे ऐसे चमत्कार वहाँ पर दिखलाई पड़ते हैं भूतों के, प्रेतों के और दिव्य शक्तियों के। तो बात मैं आपसे कर रहा था कि होली की रात में अगर आप मंत्र सिद्ध करना चाहते हैं तो आप सिद्ध कर सकते हैं और बहुत जल्दी आपको सफलता मिलती है, क्योंकि होली की रात जो होती है इसको पूर्णिमा की रात कहा जाता है और दीपावली की जो रात होती है इसको अमावस्या की रात कहा जाता है। और ये जो पूर्णिमा की रात होती है ये सबसे बड़ी पूर्णिमा मानी जाती है और अमावस्या जो होती है वो सबसे बड़ी मानी जाती है। तो इसमें ग्रहों का, नक्षत्रों का और शक्तियों का जो समावेश होता है वो बड़ा ही बड़ा ही अद्भुत होता है। और ऐसे में जब आप किसी मंत्र का जाप करने के लिए बैठते हैं तो देवी देवता तुरंत जागृत हो जाते हैं और तुरंत आपको सिद्धि प्रदान कर देते हैं। अगर आप शाबर मंत्रों का विशेष रूप से जाप करते हैं तो आपको बहुत जल्दी सफलता मिलती है, तुरंत सिद्ध हो जाते हैं आपके शाबर मंत्र। 108 बार जाप हुआ नहीं और मंत्र आपका सिद्ध हुआ नहीं। अगर आप बीज मंत्रों का जाप करेंगे तो वो आपको थोड़ा अधिक जपना पड़ेगा, जैसे कि 11 माला, 21 माला, कहाँ उस मंत्र का सवा लाख की संख्या में आपको जाप करना पड़ता है। और अगर आप होली की रात में करते हैं तो कहाँ वो मंत्र आपका ग्यारह हज़ार, इक्कीस हज़ार में ही सिद्ध हो जाता है। नवार्ण मंत्र जिसका सवा लाख जाप आप करोगे सामान्य दिनों में, लेकिन अगर आप होली की रात में करते हो तो थोड़ा बहुत जाप करने पर ही आपका ये मंत्र सिद्ध हो जाता है। सिर्फ और सिर्फ पचास सौ माला करने पर ही आपको इसकी सिद्धि मिल जाती है। और अगर आप शाबर मंत्र करते हो तो 108 बार एक माला कर लो, तीन माला कर लो, पांच माला कर लो और तुरंत आपको उसका प्रभाव भी देखने को मिल जाता है।
और इसके अलावा अगर आपके ऊपर कोई तंत्र बाधा है, कोई नेगेटिविटी है, कोई भूत प्रेत की बुरी शक्ति आपके साथ में लगी हुई है, तो इसके लिए जहाँ पर होलिका दहन होता है, जहाँ पर होलिका जलाई जाती है, वहाँ पर आप कुछ क्रियाएँ कर सकते हैं जो मैं अभी आपको बता देता हूँ इसी वीडियो में। इसमें आपको क्या करना होता है कि आपको ग्यारह नींबू लेने हैं और वो ग्यारह नींबू अपने ऊपर से आपको वारना है, पूरे घर में से आपको वारना है और वो ग्यारह नींबू ले जा करके जहाँ पर होली जलाई जाती है वहाँ पर आप जला सकते हैं। उससे आपके ऊपर नेगेटिविटी हो, भूत प्रेत हो, तंत्र बाधा हो, किया कराया हो, उसका प्रभाव लगभग लगभग ख़त्म हो जाता है। थोड़ा बहुत अगर कोई प्रभाव बचता भी है उससे, तो वो जब आप मंत्र जाप करते हो तो उस मंत्र के प्रभाव से नष्ट हो जाता है। और बड़ी से बड़ी बाधा भी इस उपाय को करने से कट जाती है अगर आप इस उपाय को दो चार बार लगातार कर लेते हो शनिवार के दिन। तो इसके साथ में आप और क्या कर सकते हैं, इसके साथ में आप दस महाविद्याओं की साधना कर सकते हैं, आप माँ दुर्गा की, माता काली की साधना कर सकते हैं। मतलब कि किसी भी शक्ति की साधना अगर आप होली की रात में करते हैं तो आपको सिद्धि प्राप्त होती ही होती है, इसमें कोई भी संशय वाली बात नहीं है। जय माता रानी की।